हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपसे दिल से माफी मांगना चाहूंगा क्योंकि मैंने एपिसोड को लेट कर दिया। वो क्या है ना कि एक कैंसर पीड़ित व्यक्ति को अचानक से हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा। बहुत बेकार बीमारी है दोस्तों कैंसर। आप अपनी सेहत का ख्याल रखना हो, बीड़ी सिगरेट कुछ भी फूकते हो तो बंद कर देना। वैसे आपको एक बात बताओ कि अहमदाबाद में ना कैंसर को बहुत नॉर्मल मानते हैं। वहां पर जो हॉस्पिटल में गार्ड वगैरह काम करते हैं ना, वो खुद तंबाकू खाते हैं, मतलब उनको कोई डर ही नहीं है। <laughs> खैर हम हमारा एपिसोड वापस से चालू करते हैं। तो दोस्तों इस एपिसोड की स्टार्टिंग वे ऑफ हेवन नाम की जगह को दिखाने से होती है, जहां पर येलो कलर के छोटे-छोटे टॉयज मेंटेनेंस का काम कर रहे थे। तो वहीं बैकग्राउंड में चल रही नरेशन से हमें पता चलता है कि यहां पर तीन हजार से भी ज्यादा सीक्रेट मैजिकल आर्ट टेक्निक रखी हुई है, जिसका मेंटेनेंस ये येलो कलर के टॉयज करते हैं। और ये भी कि कई सारे कल्टीवेटर्स वे ऑफ हेवन को सीखने के लिए यहाँ पर आने की कोशिश करते हैं, लेकिन आज तक उनमें से कोई भी यहाँ पर नहीं पहुंच पाया है। खैर इसके थोड़ी देर बाद कुछ येलो कलर के टॉयज वहां पर गेमर और दाढ़ी वाले बाबा को लेकर आते हैं, जो कि सफेद कलर की पत्तियों में बंधे हुए थे। तो वहीं उन दोनों को देखने के लिए सेवन लीडर्स में से दो लीडर्स वहां पर आते हैं, जिनमें से जो रेड है हम उसे रेड कहकर बुलाएंगे और जो ब्लू है उसे ब्लू कहकर बुलाएंगे। आगे ब्लू दोनों को देखकर कहता है कि ये जख्म, इन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है कि ये काम जरूर उसी का होगा। और बस इतना कहते ही वो उन दोनों को अपने सर्वेंट के हाथों कुएं में फिंकवा देता है। आगे ब्लू कहता है कि दिन प्रतिदिन नंबर ऑफ कल्टीवेटर्स की संख्या बढ़ती ही जा रही है, जो वे ऑफ हेवन को सीखने के लिए यहाँ पर आने की कोशिश करते हैं। और उन्हीं में से एक ये मोहतरमा, अरे सॉरी ये बंदा जो सीढ़ियां चढ़ रहा है, आपको दिख रहा है ना, जिसके लड़कियों की तरह लंबे बाल हैं, और इसे हम पतली, नहीं यार थोड़ी जागती हो जाएगी, इसे हम पतलू कहकर पुकारेंगे। तो वहीं आगे पतलू देखता है कि अभी तो काफी सारी सीढ़ियां बाकी है वे ऑफ हेवन तक पहुंचने के लिए, लेकिन फिर भी वो हिम्मत करके एक एक कदम ऊपर चढ़ते जाता है और इस दौरान उसकी बॉडी में से ढेर सारा पसीना भी नीचे गिरने लगता है। और यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि दरअसल ये ना पतलू की स्पिरिट होती है, जो कि वे ऑफ हेवन की चढ़ाई कर रही थी। उसकी रियल बॉडी तो एक सुनसान गुफा में थी, वो तो साधु संतों की तरह बैठकर तपस्या कर रहा था। तो वहीं उसे ऊपर आते हुए सर्वेंट लीडर को बताते हैं कि इसका नाम शेन नैंगशुआन है। नैंगशुआन क्या होता है दोस्तों, हम इसे पतलू कहकर ही पुकारेंगे, वही ठीक है। ये इनफाइनाइट स्वॉर्ड फैक्शन से है और ये अभी तक छह हजार सात सौ इक्यावन बार वे ऑफ हेवन को लर्न करने की कोशिश कर चुका है, जिसे सुनकर रेड लीडर कहता है कि इसका मतलब तो ये काफी पावरफुल है, लेकिन तुम लोग उसे फिर वे ऑफ हेवन क्यों नहीं सीखने देना चाहते। जिस पर सर्वेंट्स कहते हैं कि वो अपने मास्टर की रिस्पेक्ट नहीं करता है। और ये सुनते से ही रेड को गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि जो बंदे अपने मास्टर की रिस्पेक्ट नहीं करते उसे वे ऑफ हेवन सीखने का कोई हक नहीं है। और बस ये सुनते ही उनमें से एक सर्वेंट अपनी पावर का यूज करता है, जिसके कारण वहाँ पर काफी तेजी से हवा चलने लगती है। और बस फिर क्या था, पतलू उलट पुलट होकर नीचे गिरकर रियल वर्ल्ड में अपनी आंखें झटके से खोलता है और फिर वो गुस्से में कहता है कि मास्टर मेरे पास अभी भी काफी ज्यादा टाइम है, मैं वे ऑफ हेवन सीख कर रहूंगा। और वैसे भी मेरी जगह लेने के लिए काफी सारे मेरे वंशज भी बाहर खड़े हैं, कोई ना कोई तो इसे सीख ही लेगा। जिसके साथ ही सीन मिस्टीरियस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ शिफ्ट होता है, जो कि एक सुनसान नरक जैसी जगह पर बना हुआ था, जहां पर चारों तरफ कौवे काव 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 कर रहे थे। यार बहुत देर हो गई यार, सीन में अभी तक नूडल्स नहीं आए यार, क्या हो गया, मुझे याद आ रही है यार उनकी। चलो कोई बात नहीं, आगे हम लीडर को देखते हैं। वो जू का इंटरव्यू देखकर काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा था और इसी के चलते वो अपनी स्वॉर्ड की मदद से उस वीडियो के ऊपर एक अटैक कर देता है और उस छोटे से अटैक के असर के कारण बाहर बना एक बड़ा सा पहाड़ तक कट जाता है। इसके बाद लाल बाल वाला लड़का, जिसे हम रेड हेयर कहकर पुकारेंगे, वो लीडर से कहता है कि फैक्शन 60 ये स्कूल काफी ज्यादा अजीब है, वहाँ पर कई सारे पावरफुल कल्टीवेटर्स हैं और हमें इन सब के बारे में मास्टर को बताना चाहिए। जिस पर लीडर कहता है, तुम्हें क्या लगता है मास्टर को कुछ नहीं पता? मास्टर सब जानते हैं, वो तो हमारा टेस्ट ले रहे हैं कि कौन उनका वंशज बनने के लायक है। गाइस दरअसल ये लोग मास्टर ना यहाँ पर पतलू को ही कह रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ पर एक पतलू की छोटी सी तस्वीर लगी हुई थी। आगे लीडर यह भी कहता है कि हमें इस मैटर को जल्दी से सोल्व करना होगा मास्टर के आने से पहले, और मुझे भी नहीं पता कि मास्टर इस वक्त कहाँ पर है, इसलिए मैं वहाँ जाकर उन्हें खत्म कर दूंगा। जिस पर रेड हेयर कहता है, लीडर आपको जाने की जरूरत नहीं है, उन्हें तो मैं ही संभाल लूंगा। और वैसे भी मुझे पता चला है कि फैक्शन 60 वाले कल चैरिटी सेल ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। जिसे सुनकर लीडर उससे पूछता है, तो क्या तुम अपनी रेड फ्लेम्स का यूज करने वाले हो? जिस पर रेड हेयर अपनी पावर का नमूना दिखाकर कहता है कि ऑफ कोर्स मैं अपनी रेड फ्लेम्स का यूज करके उन्हें काफी आसानी से हरा दूंगा। अच्छा, काफी आराम से हरा दोगे, वेंग है वो वेंग, कच्चा खा जाएगा तुमको। नहीं खाएगा नहीं, वो तो नूडल्स खाता है, तुमको बम से उड़ा देगा। तो ये सब देखकर इधर वे ऑफ हेवन में रेड कहता है कि तैयार हो जाओ, एक और कल्टीवेटर आने वाला है और कोई भी उसे पंगा नहीं ले सकता है, वो हमारे व्हाइट लिस्ट में है। अब ये लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं वो हमें जल्द ही पता चल जाएगा। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और हमें स्कूल में लाइट क्लासरूम को दिखाया जाता है, जहां पर टीचर पेन सभी को बता रही थी कि शेन और सून के सुझाव पर कल स्कूल में चैरिटी सेल ऑर्गेनाइज की जाएगी। इसीलिए मैं उम्मीद करती हूँ कि आप आज घर जाकर जो चीजें आपको नहीं चाहिए उनको कल स्कूल लेकर आएंगे और उनसे जितने भी पैसों की सेल्स होगी वो सभी पुअर फैक्शंस को ठीक करने में लगाई जाएगी। जिसे सुनकर इस तरफ बॉय वेंग से पूछता है कि मास्टर क्या आपने डिसाइड किया कि कल आप क्या सेल करने वाले हो? जिस पर वेंग कहता है कि नहीं, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि मेरे पास कुछ तो होगा जिसे मैं सेल कर पाऊंगा। तभी सीन वापस से पतलू की तरफ शिफ्ट होता है। वो किसी तरह की चॉकलेट की गोली खाकर वापस से अपनी स्पिरिट को वे ऑफ हेवन के रास्ते पर भेज देता है। तो वहीं इस तरफ वेंग घर आने पर अंधेरे में से बॉक्सेस को बाहर निकालने लगता है। तभी वहाँ पर डोगी भी आ जाता है, क्योंकि उसे भी पता चल गया था कि वेंग ना कोई चीज कल चैरिटी में सेल करने वाला है। और फिर तभी वेंग एक बॉक्स पे से तीन सील्स को हटाता है, जिसके कारण उसमें से काफी तेज रोशनी निकलने लगती है। और ये गोल्डन कलर की रोशनी देखकर डोगी काफी ज्यादा अचंभित रह जाता है, क्योंकि वो वेंग के साथ उसके घर में काफी टाइम से रह रहा है, लेकिन उसे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था। इसके बाद वेंग डोगी को कहता है कि क्या तुम भी मेरे साथ चलना चाहते हो, जिस पर डोगी कहता है हाँ हाँ बिल्कुल चलना चाहता हूँ। और फिर वो दोनों उस बॉक्स के अंदर चले जाते हैं। जैसे ही वो बॉक्स के अंदर जाते हैं, इस तरफ वे ऑफ हेवन में बड़ा सा दरवाजा खुलता है, जिसके अंदर से वेंग और डोगी बाहर आते हैं। और अब बाप रे, तो वे ऑफ हेवन में आसानी से आ गया। तो वहीं सेंटर में आने के बाद बॉय बाहर निकलकर डोगी को बताता है कि ये वे ऑफ हेवन की लाइब्रेरी है, जिसे सुनकर डोगी कहता है वे ऑफ हेवन की लाइब्रेरी। और फिर उसे वो अपनी बात याद आती है जब उसने वेंग से कहा था कि हाँ तुम काफी ज्यादा पावरफुल हो, लेकिन तुम वे ऑफ हेवन से ऊपर नहीं हो सकते। लेकिन जब वो ये सुनता है कि वो वे ऑफ हेवन में है तो उसकी फट फटा जाती है, क्योंकि उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वे ऑफ हेवन का स्पेस वेंग के घर से कैसे कनेक्ट हो गया। और इसके बारे में वो बॉय से पूछने ही वाला था कि तभी वेंग ड्राई नूडल्स का पैकेट बाहर निकालता है। अजीमो शाम शहीनशाह ड्राई नूडल्स आ चुके हैं, तालियां। मैं सोच ही रहा था कि अभी तक ड्राई नूडल्स बाहर कैसे नहीं आए। आए गए आ गए, फाइनली आ चुके हैं, आ चुके हैं। फिर आगे वेंग अपने कप कपाते हुए हाथों से ड्राई नूडल्स का पैकेट पकड़कर कहता है कि मैं यहाँ पर इसे एक्सचेंज करने के लिए आया हूँ। देखो तो बहुत बड़ा खजाना है ये तो, हाथ कप कपा रहे हैं इसको देने के लिए। हाँ हाँ हाँ। वेंग की ये बात सुनकर वे ऑफ हेवन के सातों लीडर्स उनके सामने आकर घुटनों के बल बैठकर वेंग का यहाँ पर स्वागत करते हैं, जिसे देखकर पीछे खड़े दो येलो टॉयज बात कर रहे थे कि व्हाइट लिस्ट में ना सिर्फ वेंग का ही नाम है, यानी कि वो यहाँ पर कभी भी आ जा सकता है। अब ये सारा नजारा देखकर तो इधर डोगी बड़गड़ा गड़गड़ा ढंडड़ा पड़पड़ा जाता है, क्योंकि उसने सोचा ही नहीं था कि वेंग सच में वे ऑफ हेवन से भी ज्यादा पावरफुल है। अरे यार क्या बात कर दी यार डोगी भाई साहब, वेंग इस पूरे ब्रह्मांड से, इस ब्रह्मांड की भी पराकाष्ठा, उससे भी ज्यादा पावरफुल है। अब ये सब देखकर तो डोगी वेंग को thanks बोलता है, धन्यवाद मुझे अपना कुत्ता बनाने के लिए। लेकिन अभी भी उसे यहाँ पर ये बात समझ नहीं आ रही थी कि ड्राई नूडल्स के पैकेट के बदले में वेंग को यहाँ पर क्या मिलेगा। अरे बावड़ी बोझ कुत्ते, तेरा दिमाग क्या घुटनों में है क्या? ड्राई नूडल्स है वो, ड्राई नूडल्स। जिस पर बॉय उसे प्यार से समझाते हुए कहता है कि वो तुम्हारे लिए सिर्फ स्नैक्स है, लेकिन वेंग के लिए वो किसी खजाने से कम नहीं है। तो इधर रेड उस ड्राई नूडल के पैकेट को लेकर एक्सचेंज की तैयारी स्टार्ट करता है।
वो सबसे पहले तो एक गोल्डन सिल्क वॉर्म प्रेजेंट करता है, ये कहकर कि इससे बना हुआ कपड़ा किसी भी कपड़े के मुताबिक काफी ज्यादा पावरफुल होगा, लेकिन वेंग तो उसे एक नजर में ही रिजेक्ट कर देता है। इसके बाद रेड उसके सामने एक नहाने का साबुन प्रेजेंट करता है, जिसका शावर में यूज करने पर वो बॉडी का एक्सेस फैट यानी चर्बी निकालता है, लेकिन वेंग उसके लिए भी मना कर देता है, जिसे सुनकर रेड उस साबुन को नीचे फेंक देता है, जो कि सीधे पतलू के साइड से गुजरता है, जिसे देखकर पतलू जो बड़ी मेहनत के साथ इतना ऊपर आया था, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये पास में से क्या निकला। लेकिन फिर जैसे ही वो अपना सिर ऊपर की तरफ करता है तो ढेर सारा साबुन का पानी पतलू को अपने साथ नीचे लेकर ढड़ाम धुड़ुम धुम धुम नीचे लेकर चला जाता है। तो इस तरफ रेड वेंग को गोल्डन पिल दिखाता है, ये कहकर कि मास्टर ये किसी भी पावर को परमानेंट डबल कर सकता है, जिस पर डोगी कहता है कि तुम्हें ये ले लेनी चाहिए, तुम ये अपने पेरेंट्स को दे सकते हो। तो वेंग कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, उन्होंने मुझे हमेशा सिखाया है कि किसी की भी पावर को कम नहीं समझना चाहिए। आगे वो रेड से कहता है कि क्या यार तुम मुझे फैंसी फैंसी चीजें बता रहे हो, कुछ सिंपल और ऑर्डिनरी चीज बताओ। जिसे सुनकर रेड अपनी पूरी मसल पावर का यूज करके एक के बाद एक चीजें बाहर निकालकर वेंग को दिखाने लगता है, लेकिन वेंग भी कुछ कम नहीं होता है, वो एक के बाद एक उन सारी चीजों को रिजेक्ट कर देता है, उसको कुछ पसंद ही नहीं आ रहा था। अब क्योंकि यहाँ पर सारी लोगों का ध्यान पूरी तरीके से वेंग के ऊपर था, इसी वजह से वो पतलू की तरफ ध्यान दे ही नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से Patlu finally way of heaven तक पहुंच जाता है। तो इधर इतने सारे आइटम्स को देखकर तो डोगी के होश ही उड़ जाते हैं। उड़ेंगे ही सही, क्योंकि उसने सोचा नहीं था कि सिर्फ एक ड्राई नूडल्स के पैकेट के बदले में वेंग को इतनी सारी चीजों के ऑप्शन मिल रहे हैं। और इसीलिए वो रेड से पूछता है कि जनाब आप मुझे बताइए कि ये वेंग ड्राई नूडल्स के सामने इतना पागल क्यों है, जिस पर रेड उसे अपनी कहानी बताते हुए कहता है कि एक बार छोटे वेंग ने उसे अपने रूम में समन किया था, जहां पर जब वो एक तस्वीर को छूता है तो उसे वहां पर काफी ज्यादा स्पिरिचुअल फोर्स का एहसास होता है और इसीलिए वो उस पेंटिंग को अपने साथ लेकर जाने का डिसाइड करता है और इसके बदले में वो वेंग को एक ड्राई नूडल का पैकेट ऑफर करता है। अले ले ले मेरे प्यारे बच्चे, ये लो ड्राई नूडल का पैकेट। लेकिन वेंग इससे कुछ ज्यादा खुश दिख नहीं रहा होता है, है क्या करूंगा मैं इससे, तो इसीलिए रेड इसी के साथ उसे एक और ऑफर देता है, वो उसे व्हाइट लिस्ट में भी डाल देता है, ये सोचकर कि वेंग उनके ठिकाने को कहाँ ढूंढ पाएगा, कभी नहीं आ सकता वो वहां पर, तो इसको व्हाइट लिस्ट में डाल दो चलो। और उसी टाइम वेंग ने पहली बार ड्राई नूडल्स खाए थे, जो कि उसे काफी ज्यादा पसंद आए थे और इसी के कारण आज वो ड्राई नूडल्स के पीछे इतना ज्यादा पागल है। तो वहीं ये पूरी स्टोरी सुनकर ब्लू रेड के सर पर एक टपली मारता है, तेरी की तो, तो ये सब तुम्हारा किया कराया है। और तभी वहां पर एक सील लगा हुआ बॉक्स ऊपर आता है, जिसे देखकर वेंग कहता है कि हाँ ये वो चीज है और फिर वो उस डब्बे को लेकर डोगी के साथ वहां से निकल जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पतलू की रियल बॉडी के हाथ में एक पीले कलर का गोला होता है, जो कि और कुछ नहीं बल्कि वे ऑफ हेवन की लर्निंग थी, जिसके बाद वो उसे अपने नाक के पास लेकर आता है और पूरा का पूरा पीला कलर अपनी नाक में खींच लेता है और फिर वो कहता है, वे ऑफ हेवन तुम तो काफी ज्यादा पावरफुल हो। जिसके साथ ही ये एपिसोड यहाँ पर खत्म होता है।